Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper 1 preparation के लिए research aptitude के most important and repeated questions की सीरीज आज से हम शुरू कर रहे हैं। ये सवाल स्टूडेंट्स आपको अपकमिंग एग्जाम में भी एज इट इज देखने को मिल सकते हैं, इसीलिए हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ आपको इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन भी दूंगी, ताकि अगर अभी तक भी आपके कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो वो बहुत इजीली क्लियर हो सके।
Which of the following is a measure of consistency? तो देखिए रिसर्च में स्थिरता को मापने के लिए कौन सा कैरेक्टरिस्टिक आप सभी यूज कर सकते हैं। अब आपको पता है कि रिसर्च के रिजल्ट अगर हम लोग निकाल रहे हैं, हमारा रिजल्ट कंसिस्टेंट यानी कि स्थिर है या फिर बिल्कुल सटीक है या फिर वैध है, ये जानने के लिए अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स रिसर्च के अंदर होती है, जैसे कि वैलिडिटी भी होती है, हमारे पास रिलायबिलिटी भी होती है, एंड ये दोनों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है। अब द ऑप्शंस दिए गए हैं validity, objectivity, reliability and credibility. So आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि रिसर्च की वैलिडिटी मतलब कि रिसर्च का रिजल्ट बिल्कुल सही है या नहीं, जिस कार्य के लिए आप रिसर्च कर रहे थे वो रिजल्ट आप लोगों को एंड में मिल पाया है या नहीं, ये चेक, ये चेक करने के लिए, ये एक्यूरेसी देखने के लिए हम लोग रिसर्च वैलिडिटी यानी कि वैधता का इस्तेमाल करते हैं। इसलिए ये वाला ऑप्शन तो गलत हो गया। ऑब्जेक्टिविटी भी नहीं होता। ऑब्जेक्टिविटी हमें बताता है कि जिस वजह से हम रिसर्च कर रहे थे वो सही मुद्दा हमने एंड तक पकड़ा है या नहीं, तो ये भी गलत होगा। अगला है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी का मतलब ही रिलायबिलिटी होता है। ओके, कंसिस्टेंट, इसको एक एग्जाम्पल के साथ शुरू करती हूँ। मान लीजिए आप लोगों को एक निशाना लगाने के लिए बोला जा रहा है कि इस सेंटर पे आपको एक निशाना लगाना है। हर बार क्या हो रहा है, लेकिन आपका सेंटर पर निशाना नहीं लग रहा, आप इसी पॉइंट पर निशाना लगा रहे हो, 10 से 15 बार आपने ट्राई कर लिया, तो इस चीज को कंसिस्टेंसी बोला जाता है। ठीक है, इस चीज को रिलायबल बोला जाता है कि हालांकि आपका रिजल्ट एक्यूरेट नहीं आ रहा, सही नहीं आ रहा, लेकिन हर बार एक ही रिजल्ट आ रहा है, तो वो भी रिसर्च की इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक होती है। एंड कंसिस्टेंसी यानी कि रिलायबिलिटी भी रिसर्च में एक्सेप्टेबल होती ही है। ओके, एंड वैसे ही जैसे मैंने आपको वैलिडिटी बताया, आप देखिए वैलिडिटी we से स्टार्ट होता है, इसको उल्टा करेंगे तो ए बनता है, तो वैलिडिटी को एक्यूरेसी से हम रिलेट कर सकते हैं। एक्यूरेसी बोलता है कि अगर जिस कार्य के लिए रिसर्च कर रहे हैं वो हो रहा है या नहीं। अब सेंटर में आपको निशाना लगाना है और आपने हर बार इसी पॉइंट पर निशाना लगाया, इसका मतलब है कि आपका रिसर्च वैलिड है। ये एक एग्जाम्पल था, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स आपके यहाँ से क्लियर हो गए।
स्टूडेंट्स, Paper 1 में आप सबको हेल्प करने के लिए एक complete course मैं लेकर आई हूँ, जिसमें एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल और अपडेटेड पैटर्न के हिसाब से आपको पढ़ाया जाएगा। इस complete course में आपको रोज 2 से 3 Live Lectures हम प्रोवाइड करवाते हैं, जिसकी मदद से बहुत ईजिली पेपर से पहले आपका सिलेबस तो कवर होगा ही, साथ ही लाइव क्लासेस में आपकी MCQs के साथ रिविजन भी करवाई जाएगी। आपको एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में भी हम ऐड करेंगे, जिसमें स्टूडेंट्स अगर आपको कोई भी डाउट है तो डायरेक्टली आप अपने टीचर से पूछ सकते हो एंड हर क्लास के बाद उसकी PDF भी आपको मिलेगी, ताकि नोट्स बनाने का समय भी आपका आप बचा सको। इसके लिए New Batch 21 नवंबर से स्टार्ट हो रहा है, जिसकी वैलिडिटी 1 ईयर रहेगी, यानी कि जून 2025 एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए ये फायदेमंद रहेगा। साथ ही स्टूडेंट्स कुछ फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट हैं जो आपको मिलेंगे Global Online App में। स्टोर सेक्शन पर जाकर आप सर्च बार में लिखिए course का नाम, कंटेंट पर जाएंगे तो आप देखेंगे कि कंप्लीट कोर्सेज में आपको यूनिट वाइज फोल्डर्स हम देते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको मिलेंगे, जिससे आपको एक क्लियर आइडिया मिलता है कि किस लेवल के सवाल पेपर में पूछे जा रहे हैं। साथ ही स्टूडेंट्स आप देख सकते हो बहुत सा फ्री कंटेंट भी अवेलेबल है जो कि आपको बहुत हेल्प करेगा एग्जाम को क्वालिफाई करने में। तो ये नंबर आपको दे रही हूँ, इस पर आप व्हाट्सएप के थ्रू कभी भी कॉल या मैसेज करके हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
Which of the following does not come under the methods of data classification? So data classification क्या होता है ये हम सबसे पहले देखेंगे। सो, जब भी हम रिसर्च करते हैं तो आपको पता है कि रिसर्च के दौरान डेटा को क्लासिफाई करना पड़ता है, कि हमें थोड़ा सा ये बताना पड़ता है कि डेटा को हम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। जैसे कि न्यूमेरिकल डेटा अगर आपका होता है तो उसको अलग हम फील्ड में एंटर करते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव डेटा होता है तो उसके लिए हम अलग फील्ड में उसको एंटर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल नंबर के लिए क्वांटिटेटिव डेटा को यूज किया जाता है, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव रिजल्ट अगर आपके रिसर्च का आप देना चाहते हो तो उसके लिए क्वालिटेटिव रिसर्च को यूज किया जाता है। सिमिलरली अगर आप लोग नॉर्मेटिव डेटा का इस्तेमाल करते हो, मानक का यूज करते हो, तो इसमें हम क्या करते हैं, किसी पर्सन के स्कोर को मेजर कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं दूसरे के साथ। तो आपसे इस सवाल में पूछा है not come under the data classification, ठीक है। सो अभी मैंने आपको बताया कि क्वालिटेटिव भी आता है और फिर क्वांटिटेटिव भी आता है, नॉर्मेटिव भी आता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है स्पेशल डेटा, यानी कि स्थानिक डेटा, ठीक है। सो स्पेशल डेटा क्या करता है? स्पेशल डेटा जैसे कि शेप है, साइज है, किसी पर्टिकुलर जगह की लोकेशन है, सर्कल का वॉल्यूम है, लेंथ है। तो रिसर्च में क्या आप किसी का वॉल्यूम लेंथ मेजर करते हैं? नहीं करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए स्पेशल डेटा को हम रिसर्च के डेटा क्लासिफिकेशन के अंडर कंसिडर नहीं करते हैं।
इसकी डेफिनेशन थोड़ी सी देख सकते हो। What is the correct format for citing a book in MLA style? तो अब आप लोग अगर एक बुक लिख रहे हो और आपको बोला जा रहा है कि आपको बुक रेफरेंस के लिए MLA स्टाइल का इस्तेमाल करना है, तो इसका क्या मतलब है? एक जो रेफरेंस स्टाइल होते हैं स्टूडेंट्स, वो हमें बताते हैं कि बुक में सबसे पहले ऑथर का नाम आएगा, बुक का नाम आएगा, पब्लिशर का नाम आएगा या फिर टाइटल आएगा। तो ऐसे अलग-अलग स्टाइल्स होते हैं, जैसे एक हमारे पास एपीए स्टाइल भी होता है, ठीक है। तो एमएलए की बात की जा रही है तो सबसे पहले आपको एमएलए की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, जो है आपके लिए एक होमवर्क क्वेश्चन, जिसका आंसर या तो मुझे आप कमेंट करके बताइए, ठीक है, और फिर मैं आपको वहीं पर रिप्लाई करूंगी। अब एमएलए स्टाइल में सबसे पहले बोला जाता है कि ऑथर यानी कि लेखक का नाम लिखा जाएगा, उसके बाद बुक का टाइटल लिखा जाएगा कि क्या आपकी बुक का शीर्षक है, देन पब्लिशर का नाम, प्रकाशक का नाम लिखा जाएगा और कौन से वर्ष में बुक पब्लिश हो रही है वो लिखा जाएगा। तो ये स्टेप्स, ये स्टाइल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। Reorganize the components of the IMRAD structure used in specific papers into their proper sequence. Okay, so आप लोगों के पास यहाँ पर एक सीक्वेंस दिया गया है, आपको उसको अरेंज करना है। ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स दिसंबर एग्जाम में आया था, बट अगर आप देखोगे ध्यान से इस क्वेश्चन को देखिए, इसमें IMRAD की फुल फॉर्म पूछी गई है। वही पांच स्टेप्स यहाँ पर दिए हैं। तो I for introduction, then methodology, then result, फिर उन्हीं रिजल्ट को हम एनालाइज करते हैं एंड देन फिर उस पर डिस्कशन होता है, उस पर चर्चा होती है। तो इजी क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा लॉजिकल आपको सोचना था। असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन है, a documentary film about historical events qualifies as a secondary source. So अगर मान लीजिए आप हिस्ट्री सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं, ठीक है, और आप एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म देख रहे हो किसी इवेंट के ऊपर, तो उसको सेकेंडरी सोर्स ऑफ डेटा माना जाता है। तो क्या ये सवाल, तो क्या ये स्टेटमेंट सही है या गलत है? तो ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे आपको बताती हूँ प्राइमरी सोर्स और सेकेंडरी सोर्स ऑफ डेटा क्या होता है। तो प्राइमरी सोर्स होता है वो जो कि आप खुद डेटा कलेक्ट करते हो। अगर मान लो आपको महात्मा गांधी के बारे में कुछ जानना है तो आप लोग उन्हीं के जन्म स्थान में या फिर जहां पर लड़ाई और ये सब चीजें हुई थी वहां पर जाओगे, ठीक है। या फिर आप ये कर सकते हो, या फिर जैसे कि मान लीजिए कि कोई भी टॉपिक आपने सर्च करना है, उस पर रिसर्च आप कर रहे हो, जहां पर वो पर्टिकुलर फील्ड स्टार्ट हुई है उसी जगह पर जाकर आप खुद रिसर्च कर रहे हो, खुद डेटा कलेक्ट कर रहे हो, खुद लोगों से इंटरव्यू लेकर उसके बारे में पूछ रहे हो, तो वो डेटा कलेक्शन प्राइमरी होता है। लेकिन अगर आप कोई डॉक्यूमेंट्री फिल्म या फिर कोई बुक या गूगल सर्च करते हो जहां पर ऑलरेडी किसी और ने सर्च करके डेटा अपलोड किया है, तो वो सेकेंडरी डेटा होता है। तो ये स्टेटमेंट सत्य है। कारण क्या है? सेकेंडरी रिसोर्स प्रोवाइड इंटरप्रिटेशंस और एनालिसिस ऑफ प्राइमरी सोर्सेज। तो प्राइमरी सोर्स मैंने बताया, उसके बारे में जो भी व्याख्या या विश्लेषण होता है उसको प्रदान करने के लिए हम सेकेंडरी सोर्सेज का इस्तेमाल करते हैं। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल दोनों सही है और रीजन भी सही इसको जस्टिफाई कर रहा है। Grand theories of social sciences operate at what? So grand theories क्या होती है? सामाजिक विज्ञान में भव्य सिद्धांत किससे जुड़े होते हैं? Lower level no, simplicit level no, categorical level नहीं, ये जुड़े होते हैं हायर लेवल ऑफ एब्स्ट्रैक्शन यानी कि अमूर्तता का उच्च स्तर। एब्स्ट्रैक्शन होता है किसी चीज से किसी पर्टिकुलर डेटा को थोड़ा बहुत हाइड करके रखना। Different from being a normal distribution, if a curve is skewed on the right side, we call it what? Okay, so research में ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि कर्व है ये डेटा एनालिसिस का, ठीक है, अगर ये कर्व राइट साइड पर थोड़ा सा मुड़ा है तो इसको क्या बोलेंगे, लेफ्ट साइड पर मुड़ा है तो इसको क्या बोलेंगे, इसका जो टॉप या हाईएस्ट पॉइंट होता है इसको क्या बोलेंगे। तो यहाँ पर राइट साइड पे स्क्यूड यानी कि राइट साइड पर जब ये झुका हुआ है तो इसको बोला जाता है पॉजिटिवली स्क्यूड। राइट होता है पॉजिटिवली स्क्यूड या इसको राइट स्क्यूड बोला जाता है, और लेफ्ट बोला होता तो वो होता नेगेटिव स्क्यूड यानी कि लेफ्ट स्क्यूड भी उसको बोला जाता है। Some of the threats of internal validity in research are. So research की कुछ थ्रेट्स uh, होते हैं, रिसर्च वैलिडिटी में कुछ थ्रेट्स होते हैं, तो आपसे इंटरनल वैलिडिटी के बारे में पूछा है। वैलिडिटी हमने पढ़ा है, एक्यूरेसी के बारे में ये बात करता है। सो, इसमें अगर हम लोग देखें तो सही आंसर क्या है? Quasi experimental design no, pre testing भी इसके अंदर नहीं आता है, एट्रिशन आता है इंटरनल वैलिडिटी के थ्रेट के अंदर, खतरे के अंदर, देन हिस्ट्री भी आता है एंड मैच्योरेशन भी आता है। तो सही आंसर क्या है? C, D and E only. ठीक है, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें कहा है a cohort is a population whose members have some specific characteristics in common. Okay, so research aptitude में देखो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने पॉपुलेशन और सैम्पलिंग यानी कि जनसंख्या और नमूनाकरण के बारे में डिटेल में पढ़ा था। अब यहाँ पर कहा है कि जो पॉपुलेशन होती है यानी कि टोटल कैंडिडेट्स जो हमारे सामने होते हैं उसमें एक टर्म यूज की जाती है कोहोर्ट। एंड कोहोर्ट क्या करता है, ये बोलता है कि जितने भी मेंबर्स को हम एज अ सैंपल सेलेक्ट करते हैं उनमें कुछ स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए आप ग्रुप में से हजार लोगों के ग्रुप में से आपको पचास स्टूडेंट सेलेक्ट करने हैं तो आप रैंडम सिलेक्शन नहीं करोगे, आप किसी बेसिस पे करोगे। जैसे मान लीजिए आप उन स्टूडेंट्स को सेलेक्ट करोगे जिनके नाइन्टी परसेंट से ज्यादा आते हैं, या फिर आप उन स्टूडेंट्स को सेलेक्ट कर सकते हो जो कि बास्केटबॉल खेलते होंगे, ऐसा कुछ भी क्राइटेरिया हो सकता है। तो ये कहता है कोहोर्ट पॉपुलेशन, जो कि बिल्कुल सही है। ओके, कोहोर्ट स्टडी बेसिकली एक पर्टिकुलर फॉर्म होती है। लॉन्गिट्यूडनल स्टडी हम लोगों ने पढ़ी थी,
लॉन्गिट्यूडनल स्टडी हम लोगों ने पढ़ी थी जो कि सैंपल्स के लिए हमें हेल्प करती है। सो कोहोर्ट जो है ये भी उसका ही एक पर्टिकुलर फॉर्म होता है। ये स्टेटमेंट करेक्ट है। उसके बाद आती है statement number 2, in a prospective study the researcher relies on people's memory and recollections of the past. So prospective study क्या होती है? देखो प्रोस्पेक्टिव स्टडी बेसिकली जो हम लोगों ने ये कोहोर्ट पढ़ा इसी से रिलेटेड होती है। कोहोर्ट स्टडीज प्रोस्पेक्टिव स्टडी का ही एक बेस्ट एग्जाम्पल माना जाता है। ओके, सो प्रोस्पेक्टिव स्टडी जिसको कि भविष्यलक्षी अध्ययन कहा जाता है, इसमें क्या होता है, जो भी पर्सन होता है, जो भी रिसर्चर होता है या पॉपुलेशन का कैंडिडेट होता है, they are followed over time and data about them is collected as their characteristic और सर्कमस्टांसेस चेंजेस। ठीक है, सिंपल से इसमें देखते हैं। देखो क्वेश्चन में कहा है, in a prospective study the researcher relies on people's memories and recollections of the past. बिल्कुल सही बात है। ठीक है, इसमें लोगों की मेमोरी, लोगों ने पास्ट में क्या किया था, पास्ट में उनके किसी चीज को लेकर क्या एक्सपीरियंस थे, उन सब चीजों के बारे में डिस्कस किया जाता है। लेकिन इसमें कहा है रिलायज ऑन, तो इसका मतलब है कि पूरी तरह से निर्भर होते हैं। इसकी वजह से, सिर्फ एक इस शब्द की वजह से क्वेश्चन, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी अगर लिखा होता समटाइम्स रिलायज ऑन। ठीक है, ये पूरी तरह से लोगों की मेमोरी और उनके पास्ट पे डिपेंडेंट नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर 1 ट्रू है, लेकिन ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल गलत है। Next question is the population of research means a defined aggregate of something which is the, uh, which is the focus of study. Okay, so देखो इसमें क्या हो गया, हम लोगों ने देखा था एक सैंपल है, फिर से वही एग्जाम्पल लेते हैं कि एक कॉलेज में चले गए आप, 1000 स्टूडेंट्स आपके सामने हैं। अब 1000 लोगों का सर्वे तो नहीं कर पाओगे, पॉसिबल ही नहीं है। इसके लिए आपको सैंपल में सिर्फ 100 लोगों को सेलेक्ट करना है। अब 100 लोगों को सेलेक्ट करने के लिए आपके पास कुछ भी क्राइटेरिया हो सकता है कि आपने टॉप 100 रैंक वाले स्टूडेंट्स को सेलेक्ट कर दिया, ठीक है, या फिर ऐसे स्टूडेंट्स जिनकी हाइट 6 फीट से ज़्यादा है, 5 या 6 फीट के बीच में, चलो ये मान लो, उन स्टूडेंट्स को सेलेक्ट कर लिया। तो इसमें यही कहा है कि पॉपुलेशन जो होता है रिसर्च में एक एग्रीगेट होता है किसी भी चीज का, स्पेशली फोकस्ड ग्रुप में। मान लीजिए अगर मेरा सोशल वर्क से रिलेटेड रिसर्च है तो मैं 1000 में से ऐसे लोगों को सिलेक्ट करूंगी जो कि सोशल वर्क में एक्टिव हैं। अगर मेरा गेम्स से रिलेटेड कोई रिसर्च है तो मैं ऐसे लोगों को सेलेक्ट करूंगी जो कि गेम से रिलेटेड होते हैं। ठीक है, सो ये होते हैं फोकस्ड ग्रुप। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। स्टेटमेंट 2 बोलती है sample is a sub aggregate drawn from a defined aggregate to represent it. ठीक है, सो यही है कि एक ऐसा बड़े सैंपल में से छोटे सैंपल को, ज्यादा लोगों में से छोटे, अ, कम नंबर ऑफ पीपल को सेलेक्ट करना is called the sample. Okay, so दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। Next question is according to UGC regulation 2018 on plagiarism. Plagiarism का मतलब क्या होता है? साहित्यिक चोरी। कॉमन नॉलेज और coincidental terms up to how many consecutive words shall be excluded while checking similarity for detection of plagiarism. अब देखो प्लेजरिज्म को ना सिंपल भाषा में डुप्लीकेसी बोलते हैं। अब मान लीजिए कि ये कोई मैं आप लोगों को कुछ चीज दे रही हूँ, कोई दो तीन पेज के मैं आपको नोट्स दे रही हूँ ये बोलकर कि ये मैंने बनाए हैं, लेकिन वो अगर मैंने किसी भी वेबसाइट से, किसी बड़ी कंपनी से खरीद कर वो मैं अपने नाम से बेच रही होंगी तो वो क्या हो गया, प्लेजरिज्म हो गया कि मैं साहित्यिक चोरी कर रही हूँ, मैं किसी की मेहनत का, किसी के डेटा को अपना नाम देकर आगे काम करवा रही हूँ। तो छोटी सी डेफिनेशन दी है प्लेजरिज्म की रिसर्च के हिसाब से। सो, इसमें कहा है कि कितने, up to how many consecutive word shall be excluded. So इसमें टोटल 14 वर्ड्स को एक्सक्लूड किया जाता है, ठीक है। ओके, 14 को एक्सक्लूड किया जाता है। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन एग्जाम में आया था कि अकॉर्डिंग टू UGC रेगुलेशन 2018 on promotion of academic integrity, अगर एकेडमिक एकेडमिक्स की इंटीग्रिटी की बात कर रहे होंगे, उसके प्रमोशन की बात कर रहे होंगे, the institutional academic integration panel, जिसको कि आप आई ए आई पी के नाम से भी जानते हो, उसमें कितने मेंबर्स होते हैं? तो उसका आंसर होगा 4 मेंबर्स होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से छोटे-छोटे से क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। Next question is when participants drop out of a study leading to change in the nature of the sample. अब देखो ये भी एक डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें कहा है कि जब भी एक प्रतिभागी किसी अध्ययन के बीच में ही बाहर हो जाता है जिससे प्रदर्शन प्रतिदर्श के स्वरूप में परिवर्तन हो जाता है, जिससे कि जो सैंपल था, जो काम करने का तरीका था, वही चेंज हो जाता है, तो इससे आंतरिक वैधता को निम्नलिखित में से कौन सा खतरा हो सकता है। अब देखो मान लो हम लोग मिलजुल कर यहाँ पर कुछ काम कर रहे हैं, किसी को मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी है एंड 70% काम होने के बाद वो बंदा हमें छोड़कर चला गया, हमारी टीम छोड़कर चला गया, तो ऐसे केस में हमें तो कुछ नुकसान होगा ही, कोई खतरा तो होगा ही। तो उसको क्या कहा जाता है रिसर्च में, अगर कोई पर्सन बीच में रिसर्च को छोड़कर चला जाता है तो उसको कहा जाता है एट्रीशन थ्रेट, यानी कि क्षयण संबंधी खतरा। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि लगभग हर बार एग्जाम में आता है। तो पहले हम इंटरनल वैलिडिटी की बात करते हैं, आंतरिक वैधता क्या होती है इसको बात, इसको डिस्कस कर लेते हैं।
Uh, so internal validity basically एक एक्सटेंट होता है to which a piece of evidence supports a claim about cause and effect. Effect. तो कभी भी cause and effect term आपको दिख रही होगी, ठीक है, within the context of a particular study, किसी भी पर्टिकुलर स्टडी के कॉज एंड इफेक्ट से रिलेटेड अगर बात हो रही है सो वो एट्रिशन थ्रेट हो सकता है। ओके, इसके अलावा स्टूडेंट्स एट्रिशन जो होता है ना, ये रिसर्च के लिए एक बहुत गलत चीज हो जाती है। किसी भी रिसर्च में जब एट्रिशन होता है वो बहुत गलत हो जाता है, क्योंकि ये बायसनेस सबसे ज्यादा फैलाने में रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। अब कोई पार्टिसिपेंट अगर रिसर्च को बीच में छोड़ देता है तो उसका जो काम था, ठीक है, जो उसका काम था वो क्या हो जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा, वो आधा रह जाएगा, या तो बाकियों के लिए ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ जाएंगी। तो इसीलिए एट्रिशन सबसे ही ज्यादा नुकसानदायक होता है। ओके, नेक्स्ट इज, ओके, यहाँ पर ना आप लोगों के पास कुछ और टॉपिक्स भी हैं, जैसे कि बाकी के थ्रेट्स हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर रहे हैं हम, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें यही होती है कि जो बाकी के ऑप्शंस हैं उसको भी अच्छे से पढ़ें। तो इसके लिए सेपरेट थ्योरी सेशंस में लेकर आई हूँ। ओके, अगर वो अभी तक आपने नहीं देखे हैं बस कमेंट मुझे कर दीजिए, मैं ज़रूर आपको बता दूंगी उसका लिंक कहाँ मिलेगा। Next is identify the advantages of open ended questions in survey research. So देखो, सर्वे रिसर्च होते हैं, हम लोगों से जा जाके अपने रिसर्च से रिलेटेड सर्वे पूछते हैं। उसमें दो तरीके के क्वेश्चंस होते हैं, ओपन एंडेड और closed ended. So open ended के एडवांटेजेस के बारे में यहाँ पर बात की है, ठीक है। ओपन एंडेड क्वेश्चंस जो होते हैं ना, ये हमेशा फ्री फ्लोइंग टेक्स्ट रिस्पॉन्स पे फोकस करते हैं, टेक्स्ट रिस्पॉन्स पर फोकस करते हैं, ठीक है। Before you send out survey you will need to know which type of response you need. तो कौन से टाइप का रिस्पॉन्स आपको यूज करना है वो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए। ओपन एंडेड क्वेश्चंस बेसिकली वो क्वेश्चंस होते हैं, बिल्कुल सिंपल आंसर नहीं होते। देखो ओपन एंडेड, क्लोज एंडेड में आपको आंसर देना होता है येस या नो में। ओपन एंडेड में येस या नो नहीं होते, ट्रू फॉल्स भी नहीं होते, MCQs भी नहीं होते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, फ्री फॉर्म रिस्पॉन्स, यानी कि आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा है, आप खुलकर उसमें अपने व्यूज बताइए, ये ठीक है। Respondents can answer in their own terms, सही या गलत। They can be quickly administered by the interviewers. एकदम से जो भी इंटरव्यूअर होता है वो बता देता है कि आ, आपका जवाब किस लेवल पर था, सही था, गलत था, क्या था, ठीक है। ऐसा होता है, नहीं होता है। और ये बिल्कुल सही है, मैंने आपको बताया अपने शब्दों में वो जवाब दे सकते हैं। They allow unusual responses to be derived, ठीक है। So option number 3 A and C is the correct answer, right. Next question is which of the following types of variables would have a true zero point?
So true zero point research में क्या होता है? ये होता है आपके पास रेशो। ओके, एंड ये एक ऐसा टॉपिक है जिससे आप बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते। देखो इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन भी है यहाँ पर पूछा गया, ठीक है। रेशो आएगा लिखा हुआ या फिर रेशो स्केल लिखा होगा, दोनों एक ही मतलब है। स्केल क्या होता है? स्केल बेसिकली एक टूल होता है जिसकी मदद से हम किसी सिचुएशन को क्वांटिफाई कर सकते हैं या फिर कुछ और काम कर सकते हैं। ये यहाँ पर स्केल का मतलब होता है। अब रेशो स्केल की अगर बात करें, रेशो स्केल बेसिकली हमें अलाउ करता है एडिशन करने में, सब्ट्रैक्शन करने में, मल्टीप्लिकेशन करने में और किसी भी चीज़ की, किसी भी डेटा की डिवीजन करने में, ठीक है। रेशो स्केल्स में हमेशा रियल जीरो पॉइंट होता है जिसको सेट किया जाता है from interval scales. Okay, so ये कुछ चीजें हैं, इसमें आप लोगों को नॉमिनल स्केल पता होना चाहिए। नॉमिनल स्केल होता है एक आइडेंटिटी प्रॉपर्टी होती है डेटा की। ऑर्डिनल स्केल क्या होता है? ये होता है that data is placed in a particular order, किस ऑर्डर में डेटा को रखा गया है। ओके, इसके बाद आता है interval scale, that is the characteristic of nominal and order data. Order data are present in interval scale. तो ये सब चीजें इंपॉर्टेंट है, डिटेल में हम डिस्कस करेंगे बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी पे बेस्ड है। Arrange the following scales of measurement from the simplest to the most evolved. Okay, simplest से मोस्ट इवॉल्व्ड में इसको हमने अरेंज करना है। तो सबसे पहले, सबसे पहला आता है रेशो यानी कि सी, उसके बाद आता है इंटरवल यानी कि D, then we have ordinal A and B, C D A B. Yes, here we have C D, nominal last में, नॉमिनल लास्ट में होता है B and A. Okay, so ये है। ओके, यहाँ पर C D B नहीं, यहाँ पर थोड़ा सा ये है करेक्ट आंसर। ओके, सो यहाँ पर कहा है simplest to most involve. So simplest nominal रहता है, मैंने आपको बताया था, बिल्कुल बेसिक सी चीजें इसमें रहती हैं। उसके बाद ऑर्डिनल जो कि हमें बताता है क्या ऑर्डर है। उसके बाद रेशियो और इंटरवल, इंटरवल में इन दोनों का कॉम्बिनेशन रहता है एंड रेशियो स्केल हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट इज, uh, ये भी देखो सेम टाइप का क्वेश्चन एक ही शिफ्ट में पूछे गए हैं, तो अगर ये टॉपिक आपको पता होता तो चार नंबर आपके पक्के थे, राइट। अगला है online surveys are very useful because internet users always constitute an unbiased sample of the population.
ऑनलाइन सर्वे बोला है, ऑनलाइन सर्वे मेथड जो होता है रिसर्च में वो बहुत ही ज्यादा यूजफुल है, क्योंकि इसमें जो यूजर्स होते हैं वो बहुत आसानी से सैंपल को कलेक्ट कर सकते हैं। गलत है ये स्टेटमेंट, ऐसा कुछ भी नहीं होता। कैसे हम वहां पर किसी के रिजल्ट्स की सैंपल का जो डेटा है उस पर विश्वास कर लें। स्टेटमेंट टू बोलती है a convenience sample is one that is simply available to the researcher by virtue of its accessibility. Okay, so convenience यानी कि आपकी कन्वीनियंस के हिसाब से, आपकी सुविधा के हिसाब से जो भी डेटा आपके पास अवेलेबल होता है आप उसी से अपने रिसर्च का काम चला लेते हो। ओके, तो ये बिल्कुल सही है। अगला है scientific research is what. So scientific research क्या होती है? डेटा ड्रिवन, रेप्लिकेबल, वेरीफाइबल या सब्जेक्टिविटी। सो ये आपके पास सब्जेक्टिविटी इसमें नहीं होती है, बाकी सारी चीजें बिल्कुल सही हैं। लास्ट क्वेश्चन है रिसर्च हाइपोथेसिस से related. Okay, a risk of rejecting the null hypothesis when it should be confirmed is more at 0.05 than at 0.1 p level. Okay, so देखो कभी भी हम रिजेक्ट करते हैं नल हाइपोथेसिस को तो वो अगर 0.05 से ज्यादा नहीं होना चाहिए और 0.01 पी लेवल से कम नहीं होना चाहिए। तो ये स्टेटमेंट ट्रू है। और risk of committing a type 1 error is lower at 0.05, lower जो होता है वो 0.01 पर होता है, तो इस वजह से ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। सो करेक्ट आंसर आपके सामने है। Poor analysis in historical research is due to what? So historical research यानी कि ऐतिहासिक शोध, और इतिहास क्या होता है? इतिहास में वो इवेंट्स होते हैं जो कि ऑलरेडी हो चुके हैं, जिनके बारे में अब हम कुछ नया नहीं कर सकते। लेकिन हिस्टोरिकल रिसर्च हमें कहता है कि जो इवेंट्स ऑलरेडी पास्ट में हो चुके हैं उनको अच्छे से एनालाइज करके आप अपने फ्यूचर के इवेंट्स को थोड़ा बहुत लेवल पर प्रिडिक्ट कर सकते हो, उसका अनुमान लगा सकते हो। तो उसी एनालिसिस के दौरान अगर हम उसको खराब कर देते हैं, रिजल्ट को, एनालिसिस के रिजल्ट को खराब कर देते हैं, तो वो किन कारणों की वजह से होता है, ये इस प्रश्न में पूछा गया है। पहला है इम्पर्सनल इंटरप्रिटेशन, यानी कि अवैयक्तिक व्याख्या। तो इसका इसमें कोई भी रिलेशन नहीं होता, हर एक पर्सन की अपनी अपनी इंटरप्रिटेशन होती है, अपनी अपनी व्याख्या होती है। ये आपके हिस्टोरिकल रिसर्च में कोई फर्क नहीं डालता, क्योंकि हिस्ट्री में किसी पर्सन की व्याख्या से हमें मतलब नहीं होता। जो चीजें बुक्स में लिखी है, जो चीजें ऑलरेडी थीसिस में लिखी हुई हैं, वो मैटर करती हैं। तो ये ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट है emphasis on objective assessment. Objective assessment बिल्कुल भी नहीं होता, इसमें सब्जेक्टिव असेसमेंट होता है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। अगला है ओवर जनरलाइजेशन। अब देखो हिस्टोरिकल रिसर्च में ओवर जनरलाइजेशन बिल्कुल होता है, जिसकी वजह से एनालिसिस खराब भी हो सकता है। ओवर जनरलाइजेशन को आप
ब्रॉड कंक्लूजन भी बोल सकते हो, broad conclusion based on limited evidences, यानी कि हमने थोड़ी सी रिसर्च करके एक बहुत बड़ा कंक्लूजन खुद ही निकाल दिया। अगर हम हिस्ट्री के केस में स्पेशली ऐसा करते हैं तो हमारा रिसर्च गलत एंड पर भी हमें ले जा सकता है। ओके, गलत इंफॉर्मेशन इसको कहा जाता है ओवर जनरलाइजेशन को। अग, अगला है over simplification. Over simplification basically तब होता है जब आ, कोई भी रिसर्चर जो है वो क्या करते हैं, चीजों को पढ़ते हैं लेकिन क्लियर नहीं करते और अपने एंड पर उसकी कोई भी व्याख्या अपनी थीसिस में लिख देते हैं। इनएक्यूरेट और incomplete understanding of historical events and trends हम ओवर सिंप्लीफिकेशन को बोल सकते हैं। तो ये ऑप्शन भी बिल्कुल सही है, तो C and D. And next option है हमारे पास non identification of social context. Okay, so non identification of social context का मतलब होता है कि जितने भी हमारे सामाजिक संदर्भ है कि किसी पॉइंट को लेकर, अब गांधी जी की बात ही अगर हम करें तो उनकी, उनको लेकर के लोगों के अलग-अलग विचार हैं। कई बोलते हैं उन्होंने सही किया था, कई बोलते हैं उन्होंने गलत किया था। तो सामाजिक संदर्भ क्या है वो यहाँ पर चीज को खराब कर देते हैं। तो option number C, D and E बिल्कुल सही आंसर है। That is option number three here is the correct answer. एक चीज आप लोगों को और नोट करनी है कि हिस्टोरिकल रिसर्च क्या होता है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, ये आपका क्वालिटेटिव रिसर्च के अंदर आता है। हिस्टोरिकल रिसर्च बोलता है कि आप चाहे दो से तीन बुक्स ही पढ़ो लेकिन उससे अपना बेस्ट नॉलेज निकालने की कोशिश करो, ना कि चालीस पचास बुक्स या नोट्स पढ़ने के बाद भी आप चीजों को आधा अधूरा छोड़ दो। तो इसीलिए ये क्वालिटेटिव रिसर्च पे हमेशा फोकस करता है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग से रिलेटेड, जिसमें एक तरफ रिसर्च के फॉर्म्स दिए हैं यानी कि रिसर्च के टाइप्स दिए हैं और दूसरी तरफ उनके डिस्क्रिप्शन दी है, उनकी थोड़े सा कीवर्ड उनके दिए हुए हैं। ठीक है, पहला है qualitative, quantitative triangulation findings and meta analysis. दूसरी तरफ है file drawer, satellite dishes, convergence of based multiple method and interpretation, convergence of finding based multiple methods. ठीक है, सो यहाँ पर ये आएगा इधर फाइंडिंग्स, राइट। सो बहुत आसान क्वेश्चन है। देखो स्टूडेंट्स क्या होता है, क्वांटिटेटिव से आपको आसान हो जाती है चीजें फाइंड आउट करना। क्वांटिटेटिव हमेशा नंबर्स के साथ काम करता है, ठीक है, यानी कि क्वांटिटी किसी भी नंबर के साथ काम कर रहा है तो यहाँ पर क्या होगा, हम गैदर करते हैं और फिर एनालाइज करते हैं किसी भी स्टैटिस्टिकल डेटा को। गैदर करना और एनालाइज करना किसी भी स्टैटिस्टिकल डेटा को बोला जाता है क्वांटिटेटिव रिसर्च। जैसे हमें एवरेज, फॉर्मूला, हाइपोथेसिस, किसी भी पॉपुलेशन की फाइंडिंग्स अगर निकालनी है तो क्वांटिटेटिव रिसर्च हमेशा हर एक रिसर्चर को इसमें बहुत ज्यादा हेल्प करता है। ओके, सो देखो यहाँ पर क्वांटिटेटिव को आप कनेक्ट कर सकते हो convergence of finding based multiple methods. ठीक है, जहां पर भी फाइंडिंग बेस्ड आपको टर्म दिखेगी वो डायरेक्टली क्वांटिटेटिव ही होगा। अगला आ जाता है क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव हमेशा नॉन न्यूमेरिकल डेटा के साथ काम करता है। अब देखो नॉन न्यूमेरिकल का मतलब है जहां पर नंबर्स नहीं है। अब नंबर्स नहीं है फिर भी हमें अगर वहां पर रिसर्च करनी है तो हम क्या करते हैं, अनुमान लगाते हैं, इंटरप्रिटेटिव नेचर का ये होता है। तो फर्स्ट को फोर्थ से मैच करेंगे, बी को थर्ड से मैच करेंगे, सी का देखो ट्राइंगुलेशन है, satellite dishes. So triangulation basically it has the convergence of findings based on different methods. ठीक है, अलग अलग मेथड्स यहाँ पर यूज होती है, जैसे कि क्वालिटेटिव को भी यूज किया जाता है एंड क्वालिटेटिव मेथड में ही ट्राइंगुलेशन मेथड को यूज किया जाता है उसकी वैलिडिटी टेस्ट करने के लिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, वैसे तो हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट है मेटा एनालिसिस, जो कि फाइल ड्रॉअर है। मेटा एनालिसिस के अंदर एक फाइल ड्रॉअर नाम की प्रॉब्लम होती है। ठीक है, फाइल ड्रॉअर प्रॉब्लम होती है मेटा एनालिसिस के अंदर एंड ये क्या होता है, ये आपका क्वांटिटेटिव होता है, क्वांटिटेटिव एंड फॉर्मल मेथड होता है रिसर्च का। सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर option number two. Next question is focus group discussion is a part of formative research and दूसरा बोलता है formative research can be qualitative and quantitative both. So so, सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि फोकस ग्रुप क्या होते हैं। ये बेसिकली एक मेथड होता है जो कि फॉर्मेटिव रिसर्च में यूज किया जाता है। ठीक है, इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करना, फिर उसके पॉइंट ऑफ व्यू से चीजों को रिफाइन करना, प्रोग्राम्स और प्रोडक्ट्स को रिफाइन करना, ये सब चीजें फोकस ग्रुप डिस्कशन के अंदर आती है। एंड इसमें क्या होता है, it basically involve bringing together a small group of individuals to discuss their attitudes, beliefs etcetera. Small focus group discussions में छोटे छोटे ग्रुप्स बने होते हैं और उनके फिर पॉइंट ऑफ व्यू जाने जाते हैं किसी भी टॉपिक को लेकर। तो पहली स्टेटमेंट तो बिल्कुल ट्रू है, दूसरी भी ट्रू है क्योंकि फॉर्मेटिव रिसर्च हमेशा क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव दोनों तरह को ही यूज करता है। ओके, सो uh, इसी चीज पर ध्यान रखिएगा। फोकस ग्रुप भी आपका फोकस ग्रुप होता है क्वालिटेटिव। मैंने हमेशा कहा है कि क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव पहले अपना टॉपिक क्लियर कीजिए और देखिए कि कौन सा रिसर्च मेथड क्वालिटेटिव में आता है, कौन सा क्वांटिटेटिव में आता है। सत्तर प्रतिशत क्वेश्चन आपके यहीं से सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, सो दोनों स्टेटमेंट्स ट्रू हैं। Correct answer is option number one. Next question is following activities are related to conduct of experiments in social research. So social research से ना बहुत से क्वेश्चंस अभी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। सो, जब हमें सोशल रिसर्च के एक्सपेरिमेंट्स करने होते हैं तो कौन सा यहाँ पर करेक्ट आंसर है?
पहला है कंट्रोल दी एक्सपेरिमेंटल एनवायरनमेंट, बिल्कुल सही। किस एनवायरनमेंट में, किस जगह में, किस वातावरण में आप लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उस पर आपका नियंत्रण होना जरूरी है। Pilot test, revise and test, ये भी बिल्कुल सही है, आगे हम इसको अभी डिस्कस करेंगे। और लास्ट है specify the treatment levels, so correct answer is option number 4। Okay, so देखो जो भी ना स्टूडेंट्स सोशल रिसर्च में चीजें होती हैं वो पायलट टेस्ट के ऊपर हमेशा डिपेंडेंट होती है, ठीक है। पायलट टेस्ट आपका feasibility, time, cost, risk, risk, performance जो होते हैं रिसर्च के, उन सब चीजों को चेक करने में आपको बहुत ज्यादा हेल्प करता है, ठीक है। सिंपल सा याद रखिए, किसी भी रिसर्च की फिजिबिलिटी, उसका टाइम, उसकी कॉस्ट, उसमें कितना रिस्क है, उसकी परफॉर्मेंस को चेक करने के लिए उस प्रोजेक्ट में जब भी हमें कोई टेस्टिंग करनी होती है तो वो पायलट टेस्ट ही हमेशा होता है। अगला क्वेश्चन है, which among the following Which among the following it is a valid criticism of experimental method in social sciences? तो देखो ये भी सोशल साइंसेस से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया फिर से। इसका करेक्ट आंसर पहले बताती हूँ, फिर आंसर पे जाएंगे, एक्सप्लेनेशन पे जाएंगे। That is artificiality of laboratory condition. So पहले देखते हैं एक्सपेरिमेंटल मेथड क्या होता है। ये जितना भी आपका कॉज एंड इफेक्ट वाली चीजें होती है ना, कॉज एंड इफेक्ट वाली चीजें होती हैं, उनके बीच के जो कनेक्शंस होते हैं वहां पर एक्सपेरिमेंटल मेथड्स को यूज किया जाता है। बेसिकली ये वो स्टडी होती है रिसर्च में in which a theory is put to the test in a scientific manner. अब केमिस्ट्री लैब या स्कूल कॉलेज के लैब्स में आप लोग टेस्टिंग करते थे, एक्सपेरिमेंट्स करते थे, उसमें पहले आपको थ्योरी पढ़ाई जाती थी, फिर एक्सपेरिमेंट्स होते थे एंड उसके कॉज एंड इफेक्ट भी बताए जाते थे। तो ये वही सब चीजें आ जाती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर बात करें कि क्रिटिसिज्म क्या होता है एक्सपेरिमेंटल मेथड में, तो एक तो ये है आर्टिफिशियलिटी ऑफ लेबोरेटरी कंडीशन, ठीक है, तो इसको आप सिंपली आर्टिफिशियलिटी भी कहा, कह सकते हो। दूसरा आ जाता है इसमें lack of random sampling, lack of random sampling, और नेक्स्ट आ जाता है ट्रिवियलिटी। ओके, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं एग्जामिनेशन के लिए। Next question is, if the length of psychological test is increased, it improves both reliability and validity. ठीक है, साइकोलॉजिकल टेस्ट की जब हम लेंथ बढ़ाते जाते हैं, उसको और लंबा करते जाते हैं, तो ये बोलता है कि उसकी रिलायबिलिटी और वैलिडिटी को वो इम्प्रूव करता है। क्या ये सही है या गलत है? ये बिल्कुल सही है। मैंने आपको बताया था कि रिसर्च में रिलायबिलिटी और वैलिडिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस आते ही हैं, और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट में ला चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उन टॉपिक्स को जरूर पढ़िएगा। स्टेटमेंट 2 बोलती है score of a test can be interpreted without referring to it it norms. तो ये वाली स्टेटमेंट जो है ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। सो करेक्ट आंसर आ गया यहाँ पर ऑप्शन नंबर 3।
ठीक है, इसमें टेस्ट स्कोर की बात की गई है, स्कोर ऑफ अ टेस्ट। ये क्या होता है? ये numerical, numeric piece of information होता है जिसको कि जो कि डिस्क्राइब करता है कि टेस्ट टेकर ने कितने अच्छे तरीके से परफॉर्म किया है। ठीक है, नेक्स्ट है मैच द फॉलोइंग से रिलेटेड टेस्ट ऑफ रिलायबिलिटी। मैंने आपको बताया था रिलायबिलिटी में अलग-अलग टेस्ट होते हैं, test and retest, inter rater, parallel forms और स्प्लिट हाफ। ओके, यहाँ से बहुत बार क्वेश्चंस आते हैं। ओके, सो सबसे पहले हम देखते हैं टेस्ट एंड रीटेस्ट क्या होता है। The same test over a period of time is repeated. नाम ही इसका बता रहा है आपको कि एक टेस्ट अभी हो गया, उसको रीटेस्ट, उस टेस्ट को फिर थोड़े समय के बाद लिया जाएगा। Okay, so when you repeat the same test on the same sample at a different point of time, वो क्या करता है समय के साथ साथ उसमें कई बार होता है कि, अ, वैल्यूज चेंज होती रहे। इंटररेटर क्या होता है, सेम टेस्ट को डिफरेंट लोगों के साथ कंडक्ट करवाया जाता है। सेम एक्सपेरिमेंट अलग-अलग लोगों पे देखा जाएगा और चेक किया जाएगा कि रिजल्ट सेम आ रहे हैं या अलग आ रहे हैं। पैरेलल फॉर्म्स क्या होता है, uh, this is a reliability measure and it is used to measure the correlation between two equivalent versions of a test. दो टेस्ट एक साथ चलते हैं और उनके बीच में देखा जाता है कि दोनों एक दूसरे के कितने अलग हैं, क्या-क्या चीजें इसमें चल रही हैं। ठीक है, डिफरेंट वर्जन्स ऑफ क्वेश्चंस इसमें पूछे जाते हैं अलग-अलग रिस्पोंडेंट से। एंड, uh, लास्ट आ जाता है आपके पास स्प्लिट हाफ। इसमें क्या होता है, delivering a questionnaire in two parts. एक क्वेश्चन को दो पार्ट्स में डिलीवर किया जाता है अलग-अलग, अ, जगह पर एंड अलग-अलग सैंपल ग्रुप्स के साथ। ओके, सो देखो यहाँ पर सेम चीजें अभी तक हमने पढ़ी हैं, है ना। कुछ कीवर्ड्स है, स्प्लिट हाफ यानी कि टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाएगा, स्प्लिट का मतलब ही डिवाइड करना होता है, तो फोर्थ का फर्स्ट आ गया। टेस्ट एंड रीटेस्ट क्या बोलता है, सेम टेस्ट को बार-बार रिपीट करेंगे। ऑप्शन नंबर फोर, यहीं से आपका करेक्ट आंसर आपको मिल सकता था। Next question is, in research middle range theories operate in a, they operate in a limited domain. ठीक है, सो ये हमेशा एक लिमिटेड डोमेन में ही काम करती है। मिडिल रेंज थियोरीज को हम practice थ्योरीज भी बोलते हैं because they have less abstraction than guard theories and bridge between theory and practice in nursing. Next question is which of the following are excluded in scientific research? So, uh, वैज्ञानिक अनुसंधान में किसको शामिल नहीं किया जाता? सो, इसमें आपके सब्जेक्टिविटी को नहीं किया जाता, अनएथिकल प्रैक्टिसेस को नहीं किया जाता, ये तो कहीं भी नहीं एंटर होते, चाहे वो साइंटिफिक रिसर्च हो या कुछ भी हो। ठीक है, नॉन प्रेडिक्टिव इन्फेरेंस, गैर भविष्य, अ, वाले साइंटिफिक रिसर्च यही बोलती है कि आप तुक्का नहीं मार सकते, जो चीजें आपके पास रिजल्ट्स आ रहे हैं उन्हीं को अच्छे से फॉलो कीजिएगा। Next question is statement based. A rigid application of ethical principle is not possible in ethnographic research. So, uh, first statement बिल्कुल करेक्ट है।
Second is principle of informed consent is theoretical as pre-information is likely to affect the research findings. So absolutely correct answer है दोनों statements बिल्कुल सही। Which of the following are the examples of violation of research ethics? तो देखो रिसर्च की कुछ नैतिकताएं होती हैं, कुछ रूल्स होते हैं जो कि हर एक रिसर्चर को फॉलो करने ही होते हैं। किसी भी कारण की वजह से कोई भी रिसर्चर को ये अलाउड नहीं होता कि वो उनका उल्लंघन करे। लेकिन इस क्वेश्चन में कुछ ऑप्शंस ऐसे दिए गए हैं जो कि एग्जाम्पल्स हैं उन चीजों के, अगर एक पर्सन वो काम करता है तो उसको माना जाएगा कि उन्होंने रिसर्च के एथिक्स का उल्लंघन किया है। तो पहला ऑप्शन है वायोलेटिंग पार्टिसिपेंट कॉन्फिडेंशियलिटी। तो मान लीजिए रिसर्च के दौरान किसी भी पार्टिसिपेंट ने, किसी भी प्रतिभागी ने, आप उससे रिसर्च, आप उससे क्वेश्चंस पूछ रहे हो, उन्होंने अपनी कोई पर्सनल डिटेल्स या कॉन्फिडेंशियल डेटा आपके साथ शेयर कर दिया और आपने क्या किया, बाहर जाके वो डेटा सबको बता दिया, वो इन्फॉर्मेशन सबके साथ दे दी, तो ये रिसर्च की नैतिकताओं का उल्लंघन करना होता है। तो पहले तो आ गया ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद है making recommendations beyond the scope of data collected, यानी कि जो भी आपने अपनी रिसर्च के दौरान डेटा को कलेक्ट किया है, ठीक है, एक उसके लिए रेंज सेटअप की जानी चाहिए थी, आपने क्या किया, उस स्कोप से काफी ज्यादा आगे निकल गई, तो वो भी रिसर्च एथिक्स का उल्लंघन करना ही होता है। सो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद आता है अगला using an inappropriate research design. अब देखो हर एक रिसर्चर को सबसे पहले तो ये फाइंड आउट करना होता है कि उनके जो रिसर्च करने का तरीका है या रिसर्च करने का मेथड है वो उनको कौन सा यूज करना है। तो उस रिसर्च मेथड के अकॉर्डिंग उनको एक रिसर्च डिजाइन सेलेक्ट करना बहुत जरूरी होता है एंड उस रिसर्च डिजाइन को अगर अच्छे से फॉलो किया जाएगा तभी एक रिसर्च को प्रॉपर रिसर्च माना जाता है। ऐसा इस क्वेश्चन में, इस ऑप्शन में बोला गया है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। रिसर्च का टाइप आप कुछ भी सेलेक्ट करो, उसका design time to time change हो सकता है। एंड नेक्स्ट ऑप्शन है changing data to meet a desired outcome. अब देखो मान लीजिए आपके रिसर्च में uh, जो रिजल्ट है वो 0.08 आ गया, लेकिन आपका रिजल्ट आना चाहिए था 1.00, तो आपने क्या किया, आपने सोचा थोड़ा सा डिफरेंस है इन दोनों वैल्यूज में, हम इनको चलो चेंज कर देते हैं। डेटा को आपने अपने आउटपुट के लिए चेंज कर दिया, अपना रिसर्च को फाइनलाइज करने के लिए चेंज कर दिया, आपने क्या किया, चीटिंग की डेटा के साथ, तो ये भी क्या है, गलत है। सो, आपके पास करेक्ट आंसर है A B and D. So correct answer is option number 1। Next question is discourse analysis in historical research is associated with. So ऐतिहासिक शोध हम लोगों ने पढ़ा है। ऐतिहासिक शोध वो होता है जो कि फिक्स्ड होता है, क्योंकि हिस्ट्री लिख जा लिख दी चुकी है, ठीक है। हिस्ट्री में वो चीजें होती हैं जो कि ऑलरेडी हो चुकी है, लेकिन उसका एडवांस नॉलेज अगर आपको चाहिए तो हिस्टोरिकल रिसर्च को यूज किया जाता है। तो इसी में प्रवचन विश्लेषण किससे जुड़ा हुआ होता है, तो इसका पहले आंसर देखते हैं। इसका करेक्ट आंसर है फूकोट, ठीक है। तो इसका क्या मतलब होता है,
सो डिस्कोर्स एनालिसिस की पहले बात कर लेते हैं। डिस्कोर्स एनालिसिस एक इंक्वायरी का तरीका होता है। अब रिसर्च में आपको इंक्वायरी करनी होती है लोगों से, तो उसी के एक तरीके को डिस्कोर्स एनालिसिस बोला जाता है। एंड ये बेसिकली यूज होता है to examine the written और spoken languages in relation to its social context. इस चीज के लिए इसको यूज किया जाता है। अब इसमें बहुत सारी लैंग्वेजेस को इस्तेमाल किया जाता है, कॉन्वर्सेशंस को यूज किया जाता है, टेक्स्ट होता है, ठीक है, छोटे छोटे लैंग्वेज के यूनिट से ज़्यादा इसमें बड़े लैंग्वेज, उनके साउंड्स, उनके वर्ड्स, उनके जो टेक्स्ट होता है, उन चीज़ों पर फोकस किया जाता है। एंड जो यहाँ पर फोकोल्ट की बात की गई है, ये क्या होता है, ये एक पर्सन का नाम है एंड उन्होंने उनकी एक बुक बनाई थी जो कि हिस्टोरिकल रिसर्च से ही रिलेटेड थी, ठीक है, तो इसीलिए इसमें करेक्ट आंसर आपका फोकोल्ट ही होगा। यहाँ पर भी इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन आप देख सकते हो। डिस्कोर्स के नाम पे ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है कि these are more than just a way of thinking and making sense. Next question है असर्शन रीजन बेस्ड, जिसमें पूछा गया है in the case study method the researcher collects detailed information from limited number of participants. So उसमें कहा है कि रिसर्च जब करते हैं उसमें अगर हम केस स्टडी मेथड को यूज कर रहे हैं तो रिसर्च रिसर्चर क्या करते हैं, कम लोगों से ज्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लेते हैं। इसका कारण ये बताया गया है कि findings based on case study methods can be used to develop research hypothesis questions for subsequent studies. Okay, so ये इसका कारण तो बिल्कुल गलत है। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि एग्जैक्टली केस स्टडी मेथड क्या होता है। केस स्टडीज बेसिकली हाइपोथीसिस को ट्राई करने के लिए एक जर्नलाइजेशन होता है जो कि डेटा से कई ज्यादा हटके, उससे कई ज्यादा ऊपर रहता है। ओके, यहाँ पर ये भी चीज याद रखिएगा कि जो भी प्रोपोजिशंस होती है they can then be tested using various techniques and यहाँ पर प्रोपोजिशंस को टेस्ट करने के लिए लार्ज एन अप्रोच को यूज किया जाता है जब भी हम केस स्टडी मेथड की बात करते हैं। अब इसके फायदे ये होते हैं कि ये मेथड रिसर्चर्स को अलाउ करता है कि लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को ये एनालाइज कर सके कम पार्टिसिपेंट्स के थ्रू, ठीक है। लेकिन इसका एडवांटेज भी, डिसएडवांटेज भी ये होता है कि इसमें कई बार कई लोग झूठ भी बोल जाते हैं और रिसर्चर को पता भी नहीं चलता। ओके, इसीलिए ये कारण इसका बिल्कुल गलत बताया गया है। सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर option number four. Next question is if a researcher has to test a hypothesis, परिकल्पना आपने कर दी है और एक रिसर्चर को उसको टेस्ट करना है, whether the difference between the means of two groups are significant, he she will use what. So ऐसे केस में उनको क्या यूज किया जाना चाहिए? ऐसे केस में स्टूडेंट्स के टी टेस्ट को इस्तेमाल किया जाता है। तो पहले देखते हैं हाइपोथीसिस टेस्टिंग क्या होती है।
हाइपोथीसिस, देखो आपने सैंपल कलेक्ट करते समय हाइपोथीसिस कर लिया, अब आपको समझ नहीं आ रहा कि ये हाइपोथीसिस, ये परिकल्पना, ये जो गेस हम कर रहे हैं ये हमें एंड सॉल्यूशन तक पहुंचाएगा या नहीं, इसलिए उसको टेस्ट करने की बहुत जरूरत होती है। ठीक है, अब दो ग्रुप्स हैं, उनके मीन्स को चेक कर, करने के लिए यहाँ पे स्टूडेंट के टी टेस्ट को हमेशा यूज किया जाता है। बेसिकली टी टेस्ट क्या होता है, दो साइडेड टेस्ट होता है, टू साइडेड टेस्ट होता है ये, और हाइपोथेसिस में स्टैटिस्टिकल टेस्टिंग के लिए सबसे बेस्ट तरीका ये माना जाता है। इसको हम बहुत बार डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, right. Next is which among the following methods is commonly used in anthropo anthropological research. So इस क्वेश्चन में करेक्ट आंसर बताया जा रहा है दैट इज एथनोग्राफिक रिसर्च होगा। ठीक है, anthropological research is always related to ethnographic method. पहले देखते हैं कि एंथ्रोपोलॉजी क्या होता है। ये एक स्टडी होती है जिसमें लोग, उनका पास्ट, उनका प्रेजेंट, उन सब चीज़ों पर फोकस किया जाता है और बायोलॉजिकली और उनके कल्चर के हिसाब से उस ह्यूमन की अंडरस्टैंडिंग को और उनकी प्रेजेंट कंडीशन को रिलेट किया जाता है। ओके, एंड ये हमेशा आपका ऑप्शन नंबर टू ही सही रहेगा, एथनोग्राफिक मेथड से जुड़ा हुआ होता है। Next is which of the following are stages of meta analysis. So meta meta का मतलब होता है एक डेटा के बारे में दूसरा डेटा अगर हमें बताता है। जैसे आपकी बुक होती है, बुक में जो भी डेटा होता है डायरेक्ट हम हमें उसके बारे में नहीं पता चलता, उसके बारे में हमें इंडेक्स से इजीली पता चलता है। तो इंडेक्स क्या हो गया, मेटा डेटा हो गया कि किसी और डेटा तक ये पहुंचाने में हमें मदद करता है। सो, वैसे यहाँ पे मेटा एनालिसिस की बात की है, ये बेसिकली एक स्टैटिस्टिकल एनालिसिस होता है किसका, किसी भी डेटा का, जो कि इंडिपेंडेंट होता है प्राइमरी स्टडी से एंड सेम सब्जेक्ट पर हमेशा ये फोकस करता है। तो इसके डिफरेंट स्टेजेस की जब बात करते हैं तो पहला आता है कि इसमें हमें लिटरेचर के बारे में अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, दूसरा होता है कि develop inclusion and exclusion criteria of study and locating primary studies. ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया अभी डेफिनेशन ही मेटा डेटा की ये कहती है कि प्राइमरी स्टडीज पर फोकस करता है। अब इसके जो भी स्टेप्स होते हैं, सबसे पहला स्टेप तो मेटा एनालिसिस का यही होता है कि रिसर्च क्वेश्चंस को हम फॉर्मुलेट करते हैं। उसके बाद हम सेकंड स्टेप में अंडरस्टैंड करते हैं लिटरेचर को। तीसरे स्टेप में हम एक्सट्रैक्ट करते हैं एंड कंसोलिडेट करते हैं कंसोलिडेट करते हैं उसके स्टडी के लेवल को, ठीक है। अगला लोकेट करते हैं प्राइमरी स्टडीज को। तो ये बहुत सारे स्टेप्स हैं, मैं यहाँ पर सारे आपको नहीं बता पाऊंगी। सो, अगर इस इस टॉपिक पर डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो बस मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं लेकर जरूर आऊंगी जल्दी से जल्दी। सो, ये है इसका correct answer. Next is statement one बोलती है parametric statistics are more powerful than non parametric statistics, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे पैरामीट्रिक स्टेटिस्टिक्स क्या होता है। पैरामीट्रिक स्टैटिस्टिकल टेस्ट जो होते हैं वो सिर्फ किसी पर्टिकुलर सर्कमस्टांस में ही काम करते हैं, सब जगह पर हम उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, सब जगह को हम उसको यूज नहीं कर सकते। एंड नॉन पैरामीट्रिक जो होते हैं वो लेस पावरफुल होते हैं, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही बताई गई है, ठीक है। पैरामीट्रिक स्टेटिस्टिक्स जो होते हैं वो ज्यादा यूजफुल होते हैं, ज्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं क्योंकि इनकी पावर ज्यादा होती है। पावर का यहाँ पर क्या मतलब है? पावर का मतलब ये है कि ये सिग्निफिकेंस या किसी भी सैंपल की रिलायबिलिटी को चेक करने में हमें ज्यादा हेल्प करते हैं, ओके। और स्टेटमेंट टू कहती है कि parametric statistics are assumption free statistics, यानी कि इसमें किसी भी तरीके की अजम्पशंस को कंसीडर नहीं किया जा सकता। ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, उसमें अजम्पशंस होती हैं। जब भी हम सैंपल्स लेते हैं, हम रिसर्च में हाइपोथेसिस करते हैं, सो अजम्पशंस के बिना कोई भी रिसर्च पॉसिबल नहीं होती। तो करेक्ट आंसर है one is true, two is false. Next question is exploratory studies mainly aim at developing hypothesis और questions for further research. Statement two बोलती है the goal of formal study is to test hypothesis और आंसर द क्वेश्चंस पोज्ड। जो भी क्वेश्चन पूछा गया है उसके प्रॉपर तरीके से आंसर देने के लिए और हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए फॉर्मल स्टडी का ये गोल होता है, ठीक है। सो इसमें करेक्ट आंसर है both the statements are absolutely true. तो डायरेक्ट डेफिनेशन है, एक्स्ट्रा इसमें कुछ नहीं याद रखना। If the researcher is to be conduct research is to be conducted on very young children or inarticulate persons, which of which one of the following methods will be appropriate in this situation? So observation method. किसी यंग बच्चे के और किसी भी इनआर्टिकुलेट पर्सन के बारे में अगर रिसर्च करनी होती तो ज्यादातर चांसेस होते हैं कि उनकी बिहेवियर को, उनकी हरकतों को ऑब्जर्व किया जाता है, तभी पता लगाया जा सकता है कि इनको क्या दिक्कत है, क्या ये चाहते हैं और कैसे इनकी चीजों को समझा जाए। Next is the objective of exploring the existing literature should be identify which of the following issues, ठीक है। अब देखो जो ऑलरेडी टॉपिक हमने सेलेक्ट कर रखा है रिसर्च के लिए, उससे रिलेटेड जो लिटरेचर है, उससे रिलेटेड जो साहित्य है, उसको पढ़ने का, उसको एक्सप्लोर करने का क्या फायदा होता है, तो इसमें से क्या इश्यूज होते हैं वो भी पूछे गए हैं। सो करेक्ट आंसर देख सकते हो, what is already known about the area. अब जैसे मान लीजिए आपको लग रहा है कि ये रिसर्च की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, आप क्या करोगे, उसको
रिसर्च करना शुरू कर दोगे। लेकिन ऑलरेडी अगर उसका किसी ने सॉल्यूशन दे दिया है और आपको वो नहीं पता हो, आप तो आपकी तो मेहनत वेस्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए पहले से जानना जरूरी होता है कि क्या-क्या रिसर्च ऑलरेडी हो चुकी है। दूसरा है what concepts and theories are relevant to this area, क्या क्या इंपॉर्टेंट है उस एरिया से related, what are the significant controversies in this area and are there any inconsistencies in the findings of this area. So ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
If a researcher has to test a hypothesis whether the difference between the means of two groups are significant, he or she will use. तो अब यहाँ पे बोला गया है कि अगर एक रिसर्चर हाइपोथेसिस को टेस्ट करना चाहता है एंड यहाँ पे कंडीशन ये दी गई है कि मीन्स ऑफ टू ग्रुप्स, यानी कि दो ग्रुप्स का जो मीन होता है वो सिग्निफिकेंट है या नहीं है, उनको ये चेक करना है, तो इन चार ऑप्शंस में से कौन सा टेस्ट उनको करना चाहिए। अब सबसे पहले आप लोगों को स्टूडेंट्स ये पता होना चाहिए कि हाइपोथेसिस एग्जैक्टली क्या होता है। हाइपोथेसिस का मतलब होता है परिकल्पना करना। सिंपल लैंग्वेज में अगर बोलें तो हाइपोथेसिस का मतलब होता है अनुमान लगाना। अब देखो, मान लीजिए कि मैं किसी प्रॉब्लम में फंस चुकी हूँ एंड मुझे इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहिए, तो मेरे पास तीन सॉल्यूशंस हैं। पहले सॉल्यूशन है, ये मेरे दूसरे फ्रेंड ने सॉल्यूशन बताया, ये मेरे तीसरे फ्रेंड ने सॉल्यूशन बताया, ठीक है। तो ये क्या है, ये हमारे पास तीन हाइपोथेसिस हैं अपने सॉल्यूशन तक पहुँचने के लिए, राइट। अब होता है कि हम प्लान करते हैं कि अच्छा अगर मैं ये वाली ट्रिक ट्राई करूँगी तो मे बी हो सकता है सॉल्यूशन मिल जाए, लेकिन हमारे पास नेगेटिव पॉइंट्स भी बहुत रहते हैं कि मे बी उसका सॉल्यूशन मिले या फिर ना मिले। ये होता है हाइपोथेसिस टेस्टिंग, यानी कि हमारे पास ऑप्शंस बहुत है, परिकल्पनाएँ बहुत है, हम उसको टेस्ट करेंगे एंड अपने सॉल्यूशन तक कैसे पहुँचेंगे ये हमें पूरा रिसर्च करना होता है। ओके, सो आई होप यहाँ से आपका हाइपोथेसिस भी क्लियर हो चुका है। एंड स्टूडेंट्स, ये जो क्वेश्चन मैंने बताया, एक रिसर्चर को टेस्ट करना है हाइपोथेसिस जहाँ पे वो दो ग्रुप्स के मीन्स को चेक करना चाहता है कि वो सिग्निफिकेंट है या फिर नहीं है, तो उसके लिए उनको क्या यूज करना होगा, उसके लिए उनको स्टूडेंट का टी टेस्ट यूज करना होगा। सो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी। अब देखो, टी टेस्ट और जी टेस्ट दो चीजें होती हैं हमारे पास, ठीक है, T test and Z test. तो पहले हम जी टेस्ट की बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक चीज को नोट कीजिए, एग्जाम में जरूर क्वेश्चन आता है यहाँ से। तो जी टेस्ट क्या होता है, ये एक स्टेटिस्टिकल हाइपोथेसिस होती है जो कि दो सैंपल्स के मीन को कैलकुलेट करने में हमें काम, अ, मदद करती है। एंड इसके केस में क्या होता है, अगर सैंपल का साइज जो है, सैंपल का साइज जो है वो लार्जर होगा तो हम जी टेस्ट करते हैं। वहीं अगर हम लोग टी टेस्ट की बात करें, it determines how averages of different data sets differ in case the standard deviation और द वेरिएंस इज अननोन. ठीक है, यानी कि टी टेस्ट हमें क्या मदद करता है, ये हमें बताता है कि दो सेट्स हैं, जैसे कि यहाँ पे बोला है दो ग्रुप्स हैं, इनमें अगर हमें कंपैरिजन करना है लेकिन स्मॉल ग्रुप्स हैं तो इस केस में हम लोग टी टेस्ट को यूज कर सकते हैं।
ठीक है, इसका एक रेंज होता है जो कि आप लोगों को एग्जाम के लिए पता होना चाहिए। सो, देखो जी टेस्ट की अगर हम बात करें सो जी टेस्ट में अगर कोई भी नंबर है वो ग्रेटर देन थर्टी होता है तो हम जी टेस्ट करते हैं, यानी कि ऑडियंस जो है, ये जो सैंपल्स हैं, ये जो ग्रुप्स हैं, इसमें तीस से ज्यादा लोग हैं तो जी टेस्ट होगा। एंड टी टेस्ट कब होगा? जब number of people is less than thirty होंगे। ओके, सो आई होप यहाँ से आप लोग बिल्कुल क्लियरली ये समझ चुके हो। Next question is which among the following methods is commonly used in anthropological research? So anthropological research होता क्या है, यानी कि मानव शास्त्रीय शोध इसको बोला जाता है। ये क्या होता है? सो, ये एक साइंटिफिक स्टडी है जिसमें कि हमारा या फिर रिसर्चर का मेजर फोकस किन चीजों पे रहता है। पहला रहता है ह्यूमैनिटी, ठीक है, दूसरा उनका रहता है ह्यूमन का बिहेवियर, यानी कि किसी इंसान का बात करने का तरीका, उनका बिहेवियर, उनका नेचर, उनसे किसी को ट्रीट करने का तरीका कैसा है, humanity, human behaviour, human biology, ठीक है, यानी कि किसी इंसान का शरीर कैसा है, उनका कल्चर कैसा है, ठीक है, उनकी सोसाइटी कैसी है एंड उनका पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर कैसा है। ये सारी चीजें आती हैं हमारे एंथ्रोपोलॉजिकल रिसर्च के अंदर, यानी कि मानव शास्त्रीय शोध के अंदर। ओके, सो इसमें पूछा है कि इस तरह के रिसर्च में कौन से मेथड्स को सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, case study method, ethnographic method, life history method या फिर सर्वे मेथड। अब देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे बहुत से बच्चे ये गलती करते हैं कि वो सोचते हैं ये साउंड सेम करता है तो हम इस पे क्लिक कर देते हैं, बट ये आंसर बिल्कुल गलत है। आपका इसका राइट आंसर है option number four, that is survey method. Survey method में क्या होता है, हम लोग क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं बहुत सारे लोगों से क्वेश्चंस पूछकर। इसमें क्वेश्चन आंसर सेशन होता है। अब जैसे कि मान लीजिए मुझे किसी पर्सन का बिहेवियर जानना है तो हम क्या करेंगे, ऐसे बोला जाता है ना कि इस, मान लीजिए किसी कोई बोलता है कि ए स्टेट के पर्सन का नेचर ऐसा होता है, बी स्टेट के लोग थोड़े एक्टिव होते हैं, सी स्टेट के लोग थोड़े वैसे होते हैं, तो इसके लिए हम सर्वे मेथड करते हैं। क्यों? क्योंकि ये किसी ह्यूमन नेचर से रिलेटेड बातें इसमें हो रही है। तो हम क्या करेंगे, ए स्टेट में जाएंगे, वहां के लोगों से सर्वे करेंगे, उनका क्वेश्चन आंसर सेशन लेंगे बेसिक चीजों को लेकर के। सेम क्वेश्चन आंसर सेशन हम बी स्टेट के लोगों से करेंगे। इस तरह से सर्वे किया जाता है ताकि हम लोग पता कर सकें कि ह्यूमन बिहेवियर क्या है, या फिर सिंपल सी बात करें तो मानव शास्त्रीय शोध क्या है। ओके, एंड इस तरह का जो रिसर्च होता है ये हमें अलाउ करता है कि बहुत सारे मेथड्स को हम इसमें एक साथ यूज कर सकते हैं, डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं एंड जितने भी बहुत सारे रिसर्च के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको भी वो कलेक्टिवली हमें यूज करने में मदद करता है। Third question is which of the following are the stages of meta analysis? So very important question. Meta analysis क्या होता है? ये होता है हमारे पास एक क्वांटिटेटिव।
ये एक क्वांटिटेटिव अप्रोच होती है, ठीक है। इसको हम लोग फॉर्मल एपिडेमियोलॉजिकल स्टडी भी बोलते हैं, जो कि एक सिस्टमैटिक वे में होती है। ओके, एंड इसमें होता क्या है, इसमें कंक्लूजन होता है रिसर्च की बॉडी का। रिसर्च की बॉडी से हमारा यहाँ पे क्या मतलब है कि मान लीजिए मेरे टॉपिक का नाम एबीसी है, क्या ये टॉपिक है, क्यों इस पे हम रिसर्च कर रहे हैं, क्या पर्पस है, वो उसकी मेन बॉडी आ जाती है, ठीक है। So meta analysis is a research process used to systematically synthesize or merge the findings of simple, single, independent studies using statistical methods to calculate an overall absolute effect. ठीक है, और अगर इजी लैंग्वेज में समझना चाहते हो तो meta analysis does not simply pool data from smaller studies to achieve a larger sample. यानी कि छोटी-छोटी स्टडी से एक बहुत बड़ा सैंपल क्रिएट करना मेटा एनालिसिस का पार्ट नहीं होता है। मेटा का मतलब ही क्या होता है, डेटा अबाउट डेटा, यानी कि किसी पर्टिकुलर डेटा के लिए और कोई डेटा हमारे पास अगर होगा, ठीक है। सो कौन-कौन से स्टेजेस होते हैं इसमें, understand the literature, conduct new studies to fill the gap, develop inclusion and exclusive criteria of the study, locating primary studies या फिर identify secondary data. So right answer है यहाँ पे option number B, C and D. ठीक है, सो ये तीन स्टेजेस उसमें होते हैं। पहले में हम क्या करते हैं, जो गैप होता है उसको फिल अप करने के लिए स्टडी करवाते हैं, राइट। उसके बाद हम कुछ क्राइटेरिया को सेटअप करते हैं ताकि उस गैप को फुलफिल किया जा सके, एंड then उसके बाद प्राइमरी स्टडी को वहां पे हम लोकेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जिसमें कि पूछा गया है स्टेटमेंट वन में parametric statistics are more powerful than non parametric statistics. So parametric और नॉन पैरामीट्रिक क्या होते हैं? पैरामीट्रिक स्टडी एक ब्रांच होती है स्टेटिस्टिक्स की जो अज्यूम करती है कि जो डेटा सैंपल होते हैं, जो सैंपल डेटा होता है that comes from a population that can be adequately modelled by a probability distribution that has a fixed set of parameters. यानी कि एक पैरामीटर को सेटिस्फाई करने के बाद ही हमारे पास इस तरह की रिसर्च में कोई डेटा आता है, ये बोलता है पैरामीट्रिक स्टडी। इसमें हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन में हमने देखा था, ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन में जो हम लोगों ने स्टूडेंट का टी टेस्ट की बात की थी, ये भी किसका एग्जाम्पल है, ये भी हमारे पास एक पैरामीट्रिक स्टडी का ही एग्जाम्पल है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए, ठीक है। एंड सेकंड स्टेटमेंट बोलती है parametric statistics are assumption free statistics, यानी कि इसमें किसी भी तरह की अजम्पशंस यानी कि धारणाएं जो है नहीं होती, ये धारणा मुक्त आंकड़े होते हैं। तो कौन से राइट स्टेटमेंट है देखते हैं। सो ऑप्शन नंबर वन यानी कि स्टेटमेंट वन जो है वो बिल्कुल ट्रू है, बिल्कुल सही बोलती है, एंड स्टेटमेंट टू फॉल्स है। इसमें ये बोला गया है कि पैरामीट्रिक स्टेटिस्टिक्स अजम्पशन फ्री होते हैं, यानी कि इसमें किसी भी तरह की धारणाएं नहीं होती हैं। ओके, सो लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, इसमें पूछा गया है given below are two statements. Exploratory studies mainly aim at developing hypothesis और questions for further research. So exploratory, explore करना, explore करने का मतलब क्या होता है? किसी चीज को फाइंड आउट करना, जिस चीज का थोड़ा सा आइडिया हमारे पास है या फिर बिल्कुल भी आइडिया हमारे पास नहीं है, उस चीज को हम लोग ढूंढते हैं, उससे हम किसी सॉल्यूशन की ओर जाते हैं। ठीक है, सो एक्सप्लोरेटरी रिसर्च एक ऐसी मेथड है जिसमें कि हम रिसर्च क्वेश्चंस को एक्सप्लोर करते हैं जिसका प्रीवियसली डिटेल में कोई रिसर्च ऑलरेडी नहीं हुआ होता है। मान लीजिए कि मेरे पास कोई प्रॉब्लम, आज के टाइम पे कोई एक प्रॉब्लम आ चुकी है जिसका नाम ए हम देते हैं, ठीक है। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अब हमें ढूंढना है। अब इस प्रॉब्लम को हम एक्सप्लोरेटरी प्रॉब्लम कब बोलेंगे? क्योंकि इसका अभी तक हमारे पास प्रीवियसली कोई सॉल्यूशन नहीं है, पहले किसी ने भी इस पे रिसर्च नहीं किया है, हम लोगों को इसके बारे में ज्यादा आइडिया भी नहीं है, बट हम इस पे रिसर्च करेंगे, खुद से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके रिसर्च करेंगे। That is that is a type of exploratory study. Statement two बोलती है the goal of formal study is to test the hypothesis और आंसर द क्वेश्चन पोज्ड। ठीक है, सो फॉर्मल स्टडी जो होती है उसका मेजर फोकस होता है कि वो अनुमान लगाने में मदद करे, यानी कि परिकल्पनाओं का लक्ष्य वो लेकर के चलता है एंड किसी भी क्वेश्चन का आंसर ढूँढने में हमें मदद करता है। सो राइट आंसर है यहाँ पे option number two, that is दोनों ही स्टेटमेंट्स जो है बिल्कुल सही है। Exploratory studies mainly aim at developing hypothesis और क्वेश्चन फॉर फर्दर रिसर्च। ठीक है, इसमें सबसे ज्यादा जो हाइपोथीसिस होते हैं, सबसे ज्यादा जो परिकल्पनाएँ होती हैं वो हमारी एक्सप्लोरेटरी स्टडी में ही आती है।
Of the following research forms aims primarily at putting to use the theoretical advances with an eye on exploring the potential for generalizability. बहुत इजी क्वेश्चन है, इसमें डायरेक्ट डेफिनेशन दी गई है। अब देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे वो रिसर्च का टाइप पूछा है जिसका मेजर फोकस होता है कि वो एक्सप्लोर करे पोटेंशियल फॉर जर्नलाइजेबिलिटी को। ठीक है, ये डायरेक्टली जो है अप्लाइड रिसर्च होता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर फोर होगा। अप्लाइड रिसर्च जो है ये एक ऐसा रिसर्च का टाइप होता है जो कि सॉल्व करने में हमें हेल्प करता है किसी भी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को। ठीक है, स्पेसिफिक प्रॉब्लम का मतलब है, मान लीजिए कभी भी किसी हॉस्पिटल मैनेजमेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम है या स्कूल मैनेजमेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो दोनों ही अपनी अपनी जगह पे अलग रूल्स को फॉलो करते हैं। तो इसीलिए इस तरीके की कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम होगी उसको सॉल्व करने के लिए ही अप्लाइड रिसर्च आपको हेल्प करता है। इसमें बहुत ही ज्यादा इनोवेटिव सॉल्यूशंस दिए जाते हैं, खास तौर पर जब कोई इंडिविजुअल प्रॉब्लम हो किसी ग्रुप से रिलेटेड प्रॉब्लम हो या सोसाइटी से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, जिसके पोटेंशियल को हमें एक्सप्लोर करना हो, वहां पर अप्लाइड रिसर्च को ही हमेशा यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following there is considerable scope for violation of research ethics. So देखो ये क्वेश्चन हमने कल भी पढ़ा था प्रीवियस ईयर के शिफ्ट में कि जब भी हम अनुसंधान की नैतिकताओं की बात करते हैं तो बहुत बार ऐसा होता है कि कोई भी रिसर्चर उसका उल्लंघन कर देते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी गलती होती है। तो कौन-कौन से इनमें उसके उल्लंघन के पॉइंट्स हैं, ये आपसे पूछा गया है। प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन, अब देखो किसी भी रिसर्च को शुरू करने से पहले उसकी प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन करना कंपलसरी होता है, ये किसी भी तरीके से नैतिकता का उल्लंघन करना नहीं होता, तो ये ऑप्शन गलत है। डेटा इंटरप्रिटेशन यानी कि डेटा की व्याख्या करना, डेटा का आइडिया लगा करके रिजल्ट्स को वहां पर प्रेजेंट करना, ये बिल्कुल सही है। अपने आइडिया लगा करके इंटरप्रिटेशन के थ्रू अगर हम डेटा प्रेजेंट करते हैं अपने रिपोर्ट में तो वो नैतिकता का उल्लंघन होता है। हाइपोथेसिस मेकिंग, हाइपोथेसिस भी स्टेप्स ऑफ रिसर्च में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो ये भी ऑप्शन गलत है। रिपोर्टिंग ऑफ रिसर्च रिजल्ट, उसकी रिपोर्ट करना, ठीक है, ये भी सही है। और नेक्स्ट है हमारे पास using research tools prepared by others, दूसरों के द्वारा रिसर्च की हुई जो इंफॉर्मेशन है उसको अपने नाम से यूज करना अपने रिसर्च पेपर में, ये भी गलत बात होती है। तो इसीलिए करेक्ट आंसर क्या हो गया, B, D and E. So correct answer is option number three here. बहुत बार आता है ये क्वेश्चन एज इट इज, ठीक है। In which method of research the independent variable is manipulated to observe and measure its effect on dependent variable? So आपको पता है डिपेंडेंट वेरिएबल जो दूसरे पे निर्भर है, निर्भर है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो अपने आप पे काम करता है। तो अब हम जब भी आप लोगों ने जैसे स्कूल में, कॉलेज में साइंस स्टूडेंट्स रहे होंगे जो उन्होंने बहुत सारे बार प्रैक्टिकल्स किए होंगे, ठीक है, उसमें क्या होता है जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं उनको मैनिपुलेट किया जाता है। किस लिए मैनिपुलेट किया जाता है? ताकि उनसे डिपेंडेंट वेरिएबल पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, क्या फर्क उससे पड़ रहा है, क्या चेंजेस हो रहे हैं, ये जानने के लिए। तो ऐसे केस में हम यूज करते हैं एक्सपेरिमेंटल मेथड को, that is option number two, ठीक है। एक्सपेरिमेंटल मेथड बेसिकली एक साइंटिफिक अप्रोच होता है, इसीलिए कभी भी अगर हम डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल के मैनिपुलेशन की बात कर रहे होंगे क्वेश्चन में तो डायरेक्टली आपने साइंटिफिक मेथड या फिर एक्सपेरिमेंटल मेथड को करेक्ट आंसर आइडेंटिफाई कर लेना है। Okay, next is In a research project using triangulation approach, which of the following can form part of the investigation on studying parental participation, attitude and problems?
सो, देखो यहाँ पर दिया है interview, observation test, sociometry and focus group discussion. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, हर बार एग्जाम में आता ही है, ठीक है। एक एक चीज को पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। देखो सबसे पहली चीज जो यहाँ पर काफी बच्चों ने नहीं सुनी होगी वो है triangulation method. So triangulation refers to the use of multiple methods. Triangle यानी कि दो से ज्यादा मेथड्स इसमें यूज किया जा रहा है एंड ये हमेशा आपका क्वालिटेटिव रिसर्च का ही टाइप होता है, ठीक है। And triangulation method have been viewed as qualitative research strategy, जिसकी हेल्प से हम किसी भी रिसर्च की वैलिडिटी को चेक करते हैं। मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि रिसर्च की वैलिडिटी और उसकी रिलायबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो क्वालिटेटिव रिसर्च है ये जिससे हम उसकी वैलिडिटी को चेक कर सकते हैं और एक या एक से ज्यादा मेथड यहाँ पर यूज किया जाता है डेटा को कलेक्ट करने के लिए। सो, अब यहाँ पर एक और नई टर्म आप लोगों ने सुनी है, वो है parental participation attitude and problem. अब देखो जो पेरेंटल पार्टिसिपेशन होती है वो बेसिकली ऑब्जर्वेशन मेथड के थ्रू यूज की जाती है। पेरेंटल एटीट्यूड जो होता है उसको ग्रुप डिस्कशन के द्वारा इवैल्यूएट किया जाता है एंड जो प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है, the problem of the parents can be judged by interview method. So यहाँ पर देखो करेक्ट आंसर क्या है, A, B and E. Okay, so ये चीजें जो मैंने आपको डिटेल में बताई बहुत इंपॉर्टेंट है। Next question is qualitative research paradigm emphasizes participant perspectives and uses an empirico-inductive approach. Statement 2 बोलती है, in the same research project it is neither possible nor desirable to use both qualitative and quantitative paradigms. So बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें। देखो सबसे पहले क्वालिटेटिव क्या होता है, जो क्वालिटी पे फोकस करता है। क्वांटिटेटिव क्या होता है, जो नंबर्स के साथ, डिजिट्स के साथ यहाँ पर हम काम करते हैं, ठीक है। क्वालिटेटिव डेटा में हमेशा हम intervention, observation, focus group, action research, ये सब चीजों का इस्तेमाल करते हैं। एंड क्वालिटेटिव एनालिसिस में हम किसी भी रिसर्च की डेप्थ, उसकी ब्रेड्थ और उसकी कॉम्प्लेक्सिटी को चेक करते हैं। एंड वहीं अगर हम लोग क्वांटिटेटिव की बात करें तो वो लिटरेचर रिव्यू वगैरह वो सब चीजें इसके अंदर आती हैं। सो, इसमें आपका करेक्ट आंसर है option number 3, that is first statement is correct but second is incorrect. Next question is what is the usual sequence of steps in scientific method. So scientific method के स्टेप्स कहे हैं, creating the problem, then we have identification, the identifying the difficulty and problem statement formulation. चीजें वही है, देखो पहले हमने प्रॉब्लम क्रिएट की, उसके बाद प्रॉब्लम स्टेटमेंट फॉर्मुलेशन किया, उसके बाद हाइपोथेसिस को जनरेट किया, then we have data collection और लास्ट में डेटा को एनालाइज करना। यही क्वेश्चन बार बार आता है लेकिन अलग अलग तरीके से स्टेटमेंट्स यहाँ पर बनाई जाती हैं।
What are the characteristic characteristic features of the quantitative research paradigms? So कौन कौन से हैं इसके कैरेक्टरिस्टिक uh, फीचर्स? पहला आ जाएगा आपके पास हाइपोथेटिको डिडक्टिव। ओके, हाइपोथेटिको डिडक्टिव क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने आपको बताया था कि क्वांटिटेटिव में हम उसकी रिसर्च के डेटा को क्वांटिफाई करते हैं, कलेक्ट करते हैं, एनालाइज करते हैं न्यूमेरिकल फॉर्म में, ठीक है। एंड हाइपोथेटिको डिडक्टिव स्टडी बोलती है कि जितने भी कंट्रोल्ड वेरिएबल्स होते हैं उसको एक सिस्टमैटिक, क्लियर और लॉजिकल वे में आपस में रिलेशनशिप तय करके प्रेजेंट किया जाता है और रिसर्च इससे सॉल्व की जाती है, रिसर्च प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है। दूसरा है generalisation, It lays stress on generalization to the population characteristic, and last is it emphasizes numerical data from a large number of people. Okay, so thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.